हेलो गाइस, कैसे हैं? I hope आप अच्छे होंगे। तो हमेशा की तरह मैं कंटेंट हमेशा लेकर के आता रहता हूं गाइस आपके पास। तो चलिए फटाफट मैं आपको दिखा देता हूं। हमारे पास एक सैमसंग का फ़ोन है जो कि ये है F41 मॉडल है। ये है, मैं बता दूं आपको, सैमसंग का ये F41 मॉडल है। तो बेसिकली ये जो फ़ोन है ये हैंग ऑन लोगो पे आया था, ठीक है। तो ये हैंग ऑन लोगो पे आया था, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो चालू करके मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। ये फ़ोन है, मैं कोई भी अपने चैनल में फेक वीडियो नहीं बनाता हूँ गाइस। तो मैं इसकी पावर की को प्रेस कर लेता हूँ एक जस्ट सेकंड। तो इसे देख सकते हैं आप गैलेक्सी F41, यहाँ पे आप देख सकते हैं सैमसंग, यहाँ पे हैंग ऑन लोगो पे ये फ़ोन आया हुआ था हमारे पास। तो गाइज़ ये फ़ोन हैंग ऑन लोगो है, तो इसमें हम क्या क्या सोल्यूशंस कर सकते हैं, तो मैं इसका एंडलेस आपको सोल्यूशन देने वाला हूँ गाइज़। तो आप वीडियो को लास्ट दिन तक जरूर देखिएगा। तो अभी भी आप देख सकते हैं ये फ़ोन हमारा हैंग ऑन लोगो पे ही है गाइज़। तो हम इस पर सोल्यूशन करने वाले हैं, सब कुछ यहाँ पे एंडलेस इसका सोल्यूशन करेंगे। तो ये हैंग ऑन लोगो पे है, तो उसमें हम क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं गाइस, वो मैं आपको यहाँ पे पूरे वीडियो में मेंशन करने वाला हूँ, क्योंकि इसमें डुअल टेकर सीपीयू भी होता है। जनरली ये डुअल टेकर सीपीयू से भी प्रॉब्लम होता है गाइस। तो इसका मैं आपको दिखा देता हूँ सारी चीज़ें यहाँ पे। ये इसका यूएफएस लगा हुआ है। तो सबसे पहले जो भी स्टेप है, स्टेप बाय स्टेप हम काम करेंगे। सबसे पहले हम इसको करेंगे फ्लैश। अगर फ्लैशिंग से सही हो जाता है तो ठीक है गाइज, नहीं तो हम यहाँ पे करने वाले हैं इसको डुअल टेकर पे काम। तो चलिए सबसे पहले आप इसको फ्लैश करिए, उसके बाद अगर नहीं होता है गाइज तो हम इसको आगे का स्टेप करेंगे। तो वीडियो में आप बने रहें। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें, जिससे हमारे नए Notification मिलते रहें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं गाइज।
You know that.
गाइस जैसा कि आपने देखा तो ये फ़ोन हमारा लोगो पे था गाइस। तो अब इसको हम करेंगे या लोगो, और या आप तो इसको आप फ्लैशिंग पे भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसको फ्लैश करने वाले गाइस। तो चलिए फटाफट हम इसको करते हैं फ्लैश। तो फ्लैश करने के लिए क्या क्या चीज़ जरूरत पड़ेगी गाइस, हमें फ्लैश फाइल की जरूरत पड़ेगी, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। और यहाँ पे फ्लैश फाइल, ये मैंने फ्लैश फाइल ले लिया, इसको स्टैक कर दिया है। <coughs> A P B L, C P C S C और सी एस सी होम, ये हमारी फाइल आ चुकी है गाइस। अब हमें करना क्या है, टूल की जरूरत पड़ेगी। तो ये हमारा ओडीन टूल है, जैसा कि आप देख सकते हैं गाइस। यहाँ पे जो मैंने वर्जन यूज़ किया हुआ है वो 3.14 वर्जन यूज़ किया हुआ है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो गाइस चलिए फटाफट हम इसमें काम करते हैं। तो जो अकॉर्डिंग टू है B L A P C P C S C, इसको हमें दे देना है। तो बी एल पे हम क्लिक करते हैं, तो डेस्कटॉप पे हमारी फाइल रखी हुई गाइस। तो हम यहाँ पे जाते हैं फाइल में और यहाँ पे बी एल पे दे देते हैं। बी एल देने के बाद सी पी देना है गाइस, ए पी देना है। ए पी ये हमारे सिस्टम की फाइल है, तो हम इसको ए पी को भी दे देंगे। इसमें थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा गाइस। तब तक मैं आपको डिवाइस मैनेजर खोल के दिखा देता हूँ कि हमारा जो फ़ोन है वो मैंने कनेक्ट कर दिया है। डाउनलोड मोड में आपको फ़ोन को कनेक्ट करना है गाइस। तो यहाँ पे मॉडम पे हम जाएंगे। मॉडम्स में जाने के बाद देख सकते हैं सैमसंग यूएसबी मॉडम हमारा यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। चलिए, तो ये हमारा कनेक्ट हो गया गाइस। यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा सा टाइम लग रहा है, क्योंकि अगर कोई भी बिना टूल, मैं ओडिन से यहाँ पे फ्लैश कर रहा हूँ गाइस। देखते हैं जो भी एरर आता है, अगर इसमें एरर भी आता है तो सारे एरर्स को मैं यहाँ पे लाइव यहाँ पे करने वाले हूँ। कोई भी एडिटिंग वीडियो नहीं है गाइस। थोड़ा सा टाइम लग रहा है और ये जैसे ही कम्प्लीटली हो जाएगा उसके बाद, क्योंकि बड़ी एमबी की फाइल है और वेट करते हैं थोड़ा सा।
जस्ट अ सेकेंड गाइज, मैंने फ़ोन को कनेक्ट कर दिया। आप यहाँ पे कॉम देख सकते हैं कि यहाँ पे कॉम वन बन के आ चुका है और थोड़ा सा टाइम लग रहा है। ये देखिए कम्प्लीटली हो चुका है। सीपी में जाएंगे तो सीपी में हमें सीपी ले लेना है। अब सीएससी में गाइज आपको नॉर्मल सीएससी ले लेना है, ठीक है। हमने सीएससी यहाँ पे ले लिया। अब कम्प्लीटली गाइज हमारा यहाँ पे ये लोड हो चुका है। हमने यहाँ पे फाइल लिया, फाइल के साथ टूल लिया, टूल के साथ हमने according to B L A P C P और यहाँ पे दे दिया। फोन को हमने कनेक्ट कर लिया गाइज और सिंपल सिंपल हमें क्या कर देना है, स्टार्ट बटन पे क्लिक कर देना है। तो ये हमारी सैमसंग की फ्लैशिंग गाइज आप देख सकते हैं, कोई भी एरर नहीं आया यहाँ पे। आप जो देख सकते हैं यहाँ पे हमारी कम्प्लीटली फ्लैशिंग स्टार्ट हो गई है गाइज, मतलब एक जेन्युइन तरीके से कोई भी नहीं है। तो अगर कभी भी हैंग ऑन लोगो आए या रिस्टार्ट आए, एक बार आप जरूर फ्लैश करें। फ्लैश करने से नहीं होता है तो फिर गाइज आपको डुअल टेकर सीपीयू पे काम करना पड़ेगा, मतलब डुअल टेकर आपको रैम को रिवॉल्व करना पड़ेगा गाइज, क्योंकि ड्राई सोल्ड होने के कारण भी ये प्रॉब्लम आता है, रिस्टार्टिंग या हैंग ऑन लोगो हो जाता है। तो उसके लिए फिर आपको गाइज अगर हमारा सॉफ्टवेयर से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो हमें करना होगा गाइज यहाँ पे डुअल टेकर रिवॉल्व। तो चलिए देखते हैं फिलहाल कि हमारा ये सॉफ्टवेयर से काम बनता है कि नहीं बनता है गाइज। तो यहाँ पे वीडियो में आप बने रहें। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगेगा प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें। और आप हमारे चैनल में अगर नए हैं तो ऐसे ही वीडियो पाने के लिए, ऐसे ही अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, Smart Telecom को। तो जस्ट अ सेकेंड, अभी ये हमारा कम्प्लीटली हो जाएगा और देखते हैं फिर गाइस। और अभी सिस्टम की फाइल राइट होगी। तो गाइस अगर ये आप फ्लैशिंग का भी मेथड समझ सकते हैं कि सैमसंग मोबाइल को हम कैसे फ्लैश करें, इसका भी एक मेथड है जो कि हमने यहाँ पे आपको दिखाया हुआ है गाइस। I hope video आपको ये अच्छा लगेगा, पर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें। और ऐसे ही अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो जस्ट अ सेकेंड, अभी हमारा ये कम्प्लीटली फाइनल हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं गाइस यूज़र डाटा अभी राइट हो रहा है। तो यूज़र डाटा राइट हो रहा है, अभी तक कोई भी एरर नहीं आया गाइस। तो आप ऐसे वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देख के फॉलो करेंगे तो आपका कभी भी एरर नहीं आएगा। तो यूज़र डाटा अभी राइट हो रहा है और कम्प्लीटली अभी ये फ्लैश हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। आ, बस फाइनल। तो अब ये मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन में ले चलूँगा और वहाँ पे आपको दिखाऊंगा कि हमारा ये सक्सेस हुआ कि नहीं हुआ। तो अभी आप देख सकते हो अभी पास का एक मैसेज आ जाएगा हमारा। तो कम्प्लीटली हमारी फ्लैशिंग तो जॉब डन हो जाए हो गई है दोस्त। देखिए रिसेट, और ये हमारा गाइस देख सकते हैं ये हो चुका है। तो चलिए मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन में ले चलता हूँ और आपको ये डाटा केबल से लगा ही हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ गाइस फटाक से।
तो गाइस देख सकते हैं ये हमारा सेकंड बूट पे आ चुका है गाइस। ये सामने आपके मैंने किया, लाइव किया, ये डाटा केबल से वही फ़ोन है जैसा कि मैंने आपको दिखाया हुआ था। ऐसा कि नहीं मैं यहाँ पे कुछ और वीडियो दिखाया हूँ और फ़ोन कुछ और ले लिया हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है गाइस। तो देख सकते हैं हमारा ये सेकंड बूट पे चला गया है गाइस। अब देखते हैं कि जो हमारा प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ। देख सकते हैं ये वही फ़ोन है, पास का मैसेज आ गया था और फाइनली देखते हैं कि हमारा ये फ़ोन ऑन होता है कि नहीं। तो वेट करेंगे, अभी तो हमारा बूटिंग पे है और अगर इस सॉफ्टवेयर से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है गाइस तो अच्छी बात है, नहीं होता है तो फिर हमें इसके डुअल टेकर सीपी पे काम करना होगा गाइस। जैसा कि आप हमेशा मैं आपके वीडियो में ऐसे ही बने रहते हैं। तो अभी थोड़ा सा टाइम लग रहा है बूट होने में। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं हमारा कम्प्लीटली फ़ोन ऑन हो रहा है, मतलब हमारा ये फ्लैशिंग से जॉब डन हो गया गाइस, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो गाइस ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, ये ट्रिक आपको अच्छा लगा, क्योंकि आप डायरेक्ट डुअल टेकर पे काम कर रहे हैं, तो पहले एक बार आप उसको फ्लैश करके देख लें कि अगर आपका ये फ्लैशिंग से भी सही हो सकता है। तो फिलहाल ये हमने आपके सामने लाइव किया है हैंग ऑन लोगो फ़ोन, और आपको एक बार फ्लैश करना है, नहीं होता है गाइस तो फिर आपको डुअल टेकर पे काम ही करना है। तो डुअल टेकर के काम करने से पहले आप एक बार इसको फ्लैश करके देख लें गाइस। तो गाइस ये आप देख सकते हो फाइनली प्रोसेस पे है, हमारा ऐप इंस्टॉल हो रहा है, इनका मतलब हमारा जॉब डन हो गया है गाइस। ये देख सकते हैं गाइस हमारा ये जॉब डन हो चुका है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। ऐसे ही मिलते रहेंगे वीडियो, और भी नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते रहेंगे। तो गाइस हमारा ये जॉब डन हो गया, मतलब जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया गाइस। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.